हेलो फ्रेंड, आज मैं आपके साथ एक sleeves की डिज़ाइन शेयर करूंगी। तो sleeves आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग कट कर लीजिएगा। sleeves का लेंथ मैंने लिया है साढ़े आठ इंच और इसी तरह से मैंने लाइनिंग का फैब्रिक को भी कट कर लिया है। अब sleeves को सही से सेट करके रखना है और सेंटर से इसको कट कर लेना है। इसी तरह से लाइनिंग के फैब्रिक को भी सेंटर से कट कर लेना है। अब sleeves के मेन फैब्रिक को फैब्रिक के सीधे साइड में लाइनिंग के फैब्रिक को रखना है। और आधा इंच का मार्जिन देके यहाँ पे सिलाई कर लेना है। तो मैंने आधा इंच का मार्जिन देके यहाँ पे सिलाई कर लिया है। अब लाइनिंग को इस तरह से सेट करके पीछे की तरफ पलट लेना है और लाइनिंग के फैब्रिक के साथ मेन फैब्रिक को अटैच कर लेना है। इसी तरह से sleeves के दूसरे पार्ट को भी इसी तरह से सेट कर लेना है और इसके चारों तरफ भी सिलाई लगा लेना है। तो मैंने इस तरह से मेन फैब्रिक के साथ लाइनिंग को अटैच कर लिया है और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक निकला हुआ है उसको कट कर लेना है। कट करके दोनों को बराबर कर लेना है। अब टू इंच चौड़ी मेन फैब्रिक का ही एक पीस लेना है और इसके सीधे साइड अंदर की तरफ रख के इस तरह से फोल्ड करना है और क्वार्टर इंच का मार्जिन देखिए इसके ऊपर सिलाई कर लेना है। तो मैंने क्वार्टर इंच का मार्जिन देखिए इसके ऊपर सिलाई कर लिया है। अब मैं सेफ्टी पिन के हेल्प से इसको सीधा कर लूँगी। तो इस तरह से इसके एक कॉर्नर पे सेफ्टी पिन को लगाना है और सेफ्टी पिन को अंदर में डाल के इस तरह से हल्के हाथ से खींचना है। तो इस तरह से ये पलट के सीधा हो जाएगा। अब सिलाई का लाइन को सेंटर पे रखना है और आयरन से इसको सेट कर लेना है। तो मैंने इसको आयरन करके सेट कर लिया है। अब 2.5 इंच मेज़र करके स्ट्रिप को कट कर लेना है। तो मैं 2.5 इंच मेज़र करके स्ट्रिप को कट कर ले रही हूँ। इस तरह से 2.5 इंच मेज़र करना है और स्ट्रिप कट कर लेना है। तो इस तरह से बहुत सारे मैंने स्ट्रिप कट कर लिया है। अब sleeves को लेना है और ऊपर से पॉइंट सेवन फाइव इंच छोड़ देना है। तो यहाँ पे मैंने एक मार्क कर लिया है। तो पॉइंट सेवन फाइव इंच छोड़ के ये स्ट्रिप को अटैच करना है। तो आधा इंच का मार्जिन दे के इसके ऊपर सिलाई करना है। इस तरह से स्ट्रिप को रख के इसके ऊपर सिलाई करना है। एक स्ट्रिप के बाद दूसरे स्ट्रिप को थोड़ा सा गैप दे के रखना है। इस तरह से एक के बाद एक स्ट्रिप को आधा इंच मार्जिन दे के सिलाई कर लेना है। एक साइड पे इस तरह से सिलाई करने के बाद स्लीव्स के दूसरे पार्ट को लेना है और यहाँ पे भी क्वार्टर इंच छोड़ के सिलाई को स्टार्ट करना है और स्ट्रिप के ऊपर मैंने आधा इंच का जो मार्जिन मैं दूँगी उसका मार्क मैंने कर लिया है। अब इस तरह से आधा इंच मार्जिन देके इसके ऊपर मैं सिलाई कर लूँगी। इस तरह से स्ट्रिप को सेट करना है और सिलाई कर लेना है। अब टू इंच चौड़ी एक रेड कलर फैब्रिक लेना है और एक गोल्डन कलर फैब्रिक लेना है। अब गोल्डन कलर फैब्रिक के ऊपर रेड कलर फैब्रिक को रखना है और आधा इंच मार्जिन देके इसके ऊपर सिलाई कर लेना है। तो मैंने आधा इंच मार्जिन देके इसके ऊपर सिलाई कर लिया है। अब इसको इस तरह से खोल के सही से इसको सेट कर लेना है। सिलाई करने के बाद इसका चौड़ाई हुआ है तीन इंच। अब इस तरह से ट्रायंगल में फोल्ड कर लेना है। ट्रायंगल में फोल्ड करके एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेना है और फिर और एक बार इसको ट्रायंगल में फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई लगा लेना है। तो जिस तरह से मैं दिखा रही हूँ, इस तरह से इसके ऊपर सिलाई कर लेना है। फिर इस तरह से फैब्रिक को फोल्ड कर लेना है ट्रायंगल शेप में और जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको कट कर लेना है और फिर और एक बार फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई कर लेना है। और थोड़ा सा मार्जिन रख के एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेना है। तो इस तरह से डबल कलर का ट्रायंगल रेडी हो जाएगा। तो इस तरह से मैंने बहुत सारे ट्रायंगल को पहले से एक बना के रखी हूँ। अब इसके स्लीव्स के ऊपर ट्रायंगल को इस तरह से रखना है और आधा इंच का मार्जिन देके इसके ऊपर सिलाई कर लेना है। इस तरह से एक के बाद एक ट्रायंगल को रखना है और इसके सीधे साइड अंदर के तरफ रहना चाहिए। इस तरह से एक ट्रायंगल के बाद दूसरे ट्रायंगल को रखना है।
अब एक डेढ़ इंच चौड़ी एक स्ट्रिप लेना है और इसको इसके ऊपर रखना है और आधा इंच का मार्जिन देके इसके ऊपर सिलाई कर लेना है। और फिर इसको खोल लेना है। खोल के इसके ऊपर प्रेस स्टिच कर लेना है। फिर इसको पीछे के तरफ़ पलट के डबल फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई कर लेना है। तो मैं यहाँ इसके ऊपर लेस अटैच करूँगी। तो इसके ऊपर लेस को रख के पहले इस लेस के एक साइड पे सिलाई लगाना है, फिर इसके दूसरे साइड में भी सिलाई लगा लेना है। अब मैं ये स्ट्रिप के सेंटर पे एक मोती को अटैच करूँगी। तो इसके लिए सुई को सेंटर पे ले आना है। सुई को मिडिल में ले आके एक मोती लेना है और फिर जिस तरह से मैं दिखा रही हूँ इस तरह से इसके ऊपर सिलाई कर लेना है। धागा को थोड़ा सा खींचना है और फिर इसके ऊपर सिलाई कर लेना है। अब सुई को पीछे के तरफ़ ले जाना है और पीछे लॉक सिलाई कर लेना है। इस तरह से सिलाई को पक्का कर लेना है। इस तरह से इसको भी कर लेना है। तो मैंने इसको इस तरह से कर लिया है। तो फ्रेंड्स, यह है इसका फाइनल लुक। फ्रेंड्स, आपको अगर मेरा ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.